नमस्कार दोस्तों, technicalsuvidha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम semi automatic washing machine का जो washtimer होता है सात वायर वाला, उसके बारे में जानकारी लेने वाले हैं। अक्सर क्या होता है ना, यहाँ देखिए इस केस में ये जो मेरे हाथ में ये पुराना washtimer है और ये है नया washtimer. लेकिन इसमें क्या होता है, कभी-कभी ये जो कलर कोड्स है इसके, ये एक दूसरे के साथ मैच नहीं करते हैं। तो जो भी नए टेक्नीशियंस होते हैं उनको थोड़ी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि वो लोग क्या करते हैं, कलर के हिसाब से कलर मैच करने जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। हर एक टाइमर में कलर अलग हो सकते हैं, इसलिए कलर के हिसाब से connections नहीं करने हैं। washtimer में मैंने बहुत बार ऐसा देखा है कि टाइमर सेम मॉडल का है, सेम कंपनी का है, फंक्शन भी उसके सेम है, लेकिन पुराने और नए washtimer के वायर्स के कलर्स मैच नहीं होते हैं। इसलिए कभी भी वायर्स के कलर्स के भरोसे पे रह के connections नहीं करने हैं। आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि अगर आपका जो पुराना washtimer है उसके कलर नए वाले washtimer के वायर के साथ मैच नहीं होते हैं, तब वायर्स को किस तरह से पहचानना है और किस तरह से कनेक्शन करना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मैं ये पुराना washtimer है इसको बाजू में रख देता हूँ। ये नया washtimer है। यहाँ ध्यान से देखिए, यहाँ टोटल सात वायर्स हैं और ये जो तीन वायर का एक ग्रुप है और चार वायर का एक ग्रुप है। ठीक है, टोटल दो ग्रुप्स है इसमें। अब क्या करना है, ये चार वाला जो वायर का ग्रुप है इसमें देखिए, यहाँ ये जो दो वायर्स हैं ये लंबाई में छोटे हैं और ये जो दो वायर्स हैं ये लंबाई में ज़्यादा लंबे हैं। ठीक है, तो ये जो ज़्यादा लंबे वाले दो वायर्स हैं ये मोटर के कैपेसिटर्स के लिए जाते हैं, यानी कि मोटर तक जाते हैं, इसलिए इनकी लंबाई ज़्यादा है। तो ये दो वायर तो मालूम हो गए, कैपेसिटर के लिए जाते हैं। अब आते हैं ये तीन वाले ग्रुप में। यहाँ भी तीन में से ये दो वायर लंबाई में छोटे हैं और ये ब्राउन कलर की जो वायर है ये ज़्यादा लंबी है। इस ब्राउन कलर की वायर से washtimer में फेज़ इन होती है। ठीक है, तो इस तरह से हमें पता चला ये लंबे वाले ये दो वायर है, ये कैपेसिटर के, और ये जो ब्राउन वाला वायर है ये फेज़ इन का है। अब इस वाले ग्रुप में ये दो वायर बच गए और ए वाले ग्रुप में ये दो वायर बच गए। ठीक है, तो मैंने क्या कहा आपको, ये जो ब्राउन कलर की वायर है इसमें से एसी सप्लाई इन होता है। तो जब टाइमर ऑफ होता है तो इस वायर की कंटिन्यूटी दूसरे किसी भी वायर में नहीं आती है। ठीक है, जैसे ही हम टाइमर को ऑन करते हैं तो ये जो ब्राउन कलर की वायर की कंटिन्यूटी है, ये जो पहले दो वायर्स है पिंक और ग्रे, ये दोनों में से किसी एक में कंटिन्यूटी आने लगेगी। जिस वायर में कंटिन्यूटी आने लगेगी वो वायर जाएगी सिलेक्टर स्विच के कॉमन पॉइंट को, और बची हुई जो वायर है वो होगी बज़र की वायर। अब मैं इस टाइमर को ऑन करता हूँ और मल्टीमीटर की मदद से ब्राउन वायर की कंटिन्यूटी कौन से वायर में आती है वो चेक करेंगे। मैंने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पे सेट किया है, टाइमर भी ऑन किया है। अब ये जो ब्राउन वायर है इसकी कंटिन्यूटी इन दो वायर में से किस वायर के साथ आती है देखेंगे। पिंक वायर के साथ कंटिन्यूटी नहीं मिल रही है, ठीक है। उसके बाद ये जो ग्रे वायर है इसके साथ कंटिन्यूटी आ रही है। इसका मतलब जो ग्रे वायर है ये सिलेक्टर स्विच की कॉमन पॉइंट पे जाएगी वायर, और जो पिंक वायर है वो रहेगी बज़र की। पिंक वायर जो है वो बजर की है, वो भी मैं आपको कंफर्म करके दिखाता हूँ। अब ये चार वाले ग्रुप में जो दो छोटी वाली वायर्स हैं ये होती है सिलेक्टर स्विच के जो दो आउट पॉइंट्स होते हैं उनके लिए होती है। अब एक बार ये जो पिंक वायर है जो कि बजर के लिए है वो मैं आपको कंफर्म करके बताता हूँ कि ये बजर की ही है करके, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो ब्राउन वायर की कंटिन्यूटी है ये बजर में कब आती है, जब टाइमर का जो आखिरी मिनट होता है। समझो कि अगर टाइमर को आपने पंद्रह मिनट पे सेट किया है तो चौदह मिनट होने के बाद ये ब्राउन वायर की कंटिन्यूटी पिंक वायर में आनी चाहिए। दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हो और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिए। अभी ये जो मैंने टाइमर ऑन किया था वो अभी आखिरी मोड पे है। जैसे ही टाइमर लास्ट मिनट में पहुंचेगा तो पिंक वायर जो बजर की होती है उसमें कंटिन्यूटी आनी चाहिए। अगर आप ये टाइमर ऑनलाइन ऑर्डर करना चाहते हो तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। यहाँ देखिए कंटिन्यूटी शो हो रही है। इसका मतलब जो आखिरी मिनट में जिस वायर में कंटिन्यूटी आती है वो बजर की वायर होती है। तो इस तरह से ये पिंक वायर बजर की है, ये हमने कंफर्म कर लिया। इस तरह से बहुत आसान है ये सात वायर वाले जो वॉच टाइमर्स होते हैं उनका वायरिंग कनेक्शंस चेक करना, लेकिन कभी भी वायर के कलर के भरोसे कनेक्शंस मत करना दोस्तों।
उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ अच्छी जानकारी ज़रूर मिली होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।